नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे गुप्त राजवंश का परिचय। ठीक है, तो हम लोगों ने मौर्य वंश तथा मौर्योत्तर वंश में जो शुंग राजवंश था आपका और सातवाहन वंश था, कुषाण वंश था, इन सब के बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त कर ली है। अतः आप प्ले लिस्ट में जाके और इन सब की जानकारी को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं। और हम आपको याद दिला दें कि यदि आप लोगों ने हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण सूचना मिल सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं गुप्त राजवंश का परिचय। गुप्त वंश की उत्पत्ति। गुप्त राजवंश प्राचीन भारत के प्रमुख राजवंशों में से एक था। कुछ इतिहासकारों द्वारा इस अवधि को भारत का स्वर्ण युग माना जाता है। तो एक क्वेश्चन बन रहा है यहाँ पर कि भाई भारत का स्वर्ण युग कौन से काल को कहा गया, वह है गुप्त राजवंश को। ठीक है, मौर्य वंश के पतन के बाद दीर्घकाल में हर्ष तक भारत में राजनीतिक एकता स्थापित नहीं रही। ठीक है, कुषाण एवं सातवाहनों ने राजनीतिक एकता लाने का प्रयास किया। मौर्योत्तर काल के उपरांत तीसरी शताब्दी ईस्वी में तीन राजवंशों का उदय हुआ, जिसमें मध्य भारत में नागशक्ति, दक्षिण में वाकाटक तथा पूर्वी भाग में गुप्त वंश प्रमुख हैं। मौर्य वंश के पतन के पश्चात नष्ट हुई राजनीतिक एकता को पुनः स्थापित करने का श्रेय गुप्त वंश को है। ठीक है, गुप्त साम्राज्य की नींव तीसरी शताब्दी के चौथे दशक में तथा उत्थान चौथी शताब्दी के शुरुआत में हुआ। गुप्त वंश का प्रारंभिक राज्य आधुनिक उत्तर प्रदेश और बिहार में था। गुप्त साम्राज्य का उदय तीसरी शताब्दी के अंत में प्रयाग के निकट कौशाम्बी में हुआ था। जिस प्राचीनतम गुप्त राजा के बारे में पता चला है वो है श्रीगुप्त। ओके, हालांकि प्रभावती गुप्त के पूना ताम्रपत्र अभिलेख में इसे आदिराज कहकर संबोधित किया गया है। श्रीगुप्त ने गया में चीनी यात्रियों के लिए एक मंदिर बनवाया था, जिसमें उल्लेख चीनी यात्री इन सिंह इत सिंह ने किया था, जिसका उल्लेख चीनी यात्री इत सिंह ने किया। पुराणों में यह कहा गया है कि आरंभिक गुप्त राजाओं का साम्राज्य गंगा, द्रोणी, प्रयाग, साकेत जो अयोध्या में तथा मगध में फैला था। श्रीगुप्त के समय में महाराजा की उपाधि सामंतों को प्रदान की जाती थी, अतः श्रीगुप्त किसी के अधीन कोई शासक था। ठीक है, अब देखिएगा गुप्त राजाओं का तिथिक्रम या वंशक्रम क्या था। तो शुंग वंश के पतन के बाद सनातन संस्कृति की एकता को फिर से एकजुट करने का श्रेय गुप्त वंश के लोगों को दिया जाता है।
गुप्त वंश की स्थापना तीन सौ बीस ईस्वी के लगभग चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी और पाँच सौ दस ईस्वी तक यह वंश शासन में रहा। इस काल में कला, विज्ञान, धर्म और साहित्य का खूब विकास हुआ, लेकिन इतिहास में श्रीगुप्त तथा घटोत्कच के भी नाम मिलते हैं, जिनको गुप्त वंश से संबंधित ही माना जाता है। लेकिन गुप्त वंश की स्थापना का श्रेय चंद्रगुप्त प्रथम को ही जाता है, ठीक है ना। तो गुप्त वंश की स्थापना किसने की? चंद्रगुप्त प्रथम ने। अब देखिएगा, कई बार वंशक्रम पूछ लेते हैं गुप्त शासकों के, तो हमने यहाँ पर सभी का जो जो वंशक्रम है वो और समय तिथि है वो सब बताया है। गुप्त शासकों का कालक्रम देखिएगा। श्रीगुप्त तथा घटोत्कच दो सौ पचहत्तर से तीन सौ उन्नीस ईस्वी, चंद्रगुप्त प्रथम तीन सौ उन्नीस से तीन सौ पचास ईस्वी, समुद्रगुप्त तीन सौ पचास से तीन सौ पचहत्तर ईस्वी, चंद्रगुप्त द्वितीय या जिसको विक्रमादित्य भी कहा गया है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य तीन सौ पचहत्तर से चार सौ पंद्रह ईस्वी, कुमारगुप्त प्रथम चार सौ पंद्रह से चार सौ पचपन ईस्वी, स्कंदगुप्त चार सौ पचपन से चार सौ सड़सठ ईस्वी, पुरुगुप्त चार सौ सड़सठ से चार सौ तिहत्तर ईस्वी, कुमारगुप्त द्वितीय चार सौ तिहत्तर से चार सौ सतहत्तर ईस्वी, बुधगुप्त चार सौ सतहत्तर से चार सौ पचानवे ईस्वी, नरसिंह गुप्त बालादित्य चार सौ पचानवे से पाँच सौ तीस ईस्वी और भानुगुप्त पाँच सौ दस ईस्वी, ठीक है, और वन्यगुप्त पाँच सौ सात ईस्वी में तथा कुमारगुप्त तृतीय पाँच सौ तीस से पाँच सौ तैंतालीस ईस्वी और विष्णुगुप्त पाँच सौ तैंतालीस से पाँच सौ पचास ईस्वी, ठीक है। अब देखिएगा गुप्त शासकों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में, इंपॉर्टेंट बातें हैं गुप्त शासकों से संबंधित। देखिएगा, नृसिंह बालादित्य नृसिंह गुप्त बालादित्य को छोड़कर सभी गुप्तवंशी राजा वैदिक धर्मावलंबी थे। बालादित्य ने बौद्ध धर्म अपना लिया था, ठीक है। आरंभ में इनका शासन केवल मगध पर था। आरंभ में गुप्तों का शासन मगध पर था, परंतु बाद में संपूर्ण उत्तर भारत को अपने अधीन कर लिया था। इसके बाद दक्षिण में कांजीवरम के राजा ने भी आत्मसमर्पण कर दिया था। स्कंदगुप्त के समय हुणों ने कंबोज और गांधार, जो उत्तर अफगानिस्तान में, पर आक्रमण किया था। हुणों ने अंततः भारत में प्रवेश करना शुरू किया। हुणों का मुकाबला कर गुप्त साम्राज्य की रक्षा करना स्कंदगुप्त के राज्यकाल की सबसे बड़ी घटना थी, ठीक है। तो हुणों का मुकाबला करके और गुप्त साम्राज्य की स्थापना गुप्त साम्राज्य की रक्षा करी थी किसने? स्कंदगुप्त ने। ओके, स्कंदगुप्त और हूणों की सेना में बड़ा भयंकर मुकाबला हुआ और गुप्त सेना विजयी हुई। हूण कभी गांधार से आगे नहीं बढ़ पाए, जबकि हूण और शाक्य जाति के लोग उस समय भारत के भिन्न भिन्न इलाकों में रहते थे। ठीक है, तो देखिएगा एक छोटा सा वीडियो था जो गुप्त काल से संबंधित है और ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। और यदि हम लोगों से कोई गलती हो गई हो या फिर वीडियो में कोई कमी आपको लगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं ताकि हम वीडियो में सुधार कर सकें। धन्यवाद।